Hello students, welcome to GEOMETRY DEFENCE ACADEMY। तो आज हम करेंगे RIMC, RMS, Sainik School, UP Sainik School और जितने भी डिफेंस स्कूल के एंट्रेंस एग्जामिनेशन हैं तो उनमें जो current affairs आती है उसका अगस्त महीने का भाग दो मैं आपको कराऊंगा। अगस्त महीने का पार्ट टू। एक पार्ट में मैं कितने क्वेश्चन करता हूँ, हार्डली मेरा नंबर रहता है दस से लेके पंद्रह, हार्डली नंबर रहता है। मैं आपको बंडल ऑफ current affairs नहीं देने वाला, हजारों current affairs पता चला और क्वेश्चन आए दो, सारा सारा समय भी गया, एग्जाम भी नहीं निकला, कोई फायदा नहीं है। current affairs बहुत आती है, बहुत क्रिएट हो सकती है current affairs, क्लियर, लेकिन एग्जाम में वो सारी नहीं आती, बहुत ही सेलेक्टिव current affairs आती है। और माई टारगेट कि भाई बच्चों का एग्जाम है तो सेलेक्टिव current affairs उनको बताया जाए और उनको उससे मैक्सिमम बेनिफिट मिले। RIMC का एग्जाम दिसंबर में है, RMS का, अ, तीन सितंबर से फॉर्म भरे जा रहे हैं। सैनिक स्कूल का भी दिसंबर जनवरी में एग्जाम होता है, यूपी सैनिक स्कूल जनवरी में है, नवोदय विद्यालय में तो करंट अफेयर नहीं आती, जनवरी में है, लेकिन और जो स्कूल एंट्रेंस टेस्ट है उनका भी एग्जाम आपका दिसंबर जनवरी में है। जैसे आपका आवासीय विद्यालय में सिमुलतला आवासीय विद्यालय, नेत्रहाट, इनमें सब में आती है भाई, ठीक है, तो वहाँ पे आपको ये तैयार रखना है। चलिए आ, मैं आपको बता दूं, जो बच्चे सैनिक स्कूल मिलिट्री स्कूल की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए देखिए भाई ये आ, देखो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये है, आ, ये हमारा क्या है, ये हमारी वेबसाइट है जब W W dot geometry school dot in. आप यहाँ से देखेंगे तो ये देखो, मैं इसको एक बार इसको वेबसाइट को ओपन कर रहा हूँ। हाँ देखो ये वेबसाइट है। आप जो बच्चे जिस भी कोर्स की तैयारी करना चाहते हैं, चाहे वो राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल की तैयारी या P M S S B entrance test हो, स्कॉलरशिप एग्जाम में बहुत बड़ा उसकी, उसमें आप स्पीड टेस्ट ले सकते हैं। आप इसमें, अ, लाइव ऑनलाइन कोर्स के रिकॉर्डेड कोर्स, जे एन वी की, अ, सैनिक स्कूल की, तो ये तमाम तरह के आप जो भी आपका एग्जाम है उसका आप पैक ले, ले सकते हैं। मैं कहूँगा बेस्ट स्टडी मटेरियल आपको यहाँ से मिलेगा, क्लियर, बेस्ट स्टडी मटेरियल यहाँ से, यहाँ से मिलेगा। हर तरह का कोर्स है, जितने भी आपको स्कूल एंट्रेंस टेस्ट में अपीयर होना है। जैसे मैं बात करूँ कक्षा छः के लिए, सैनिक स्कूल के लिए, देखिए हमारा महावीर पैक बहुत अच्छा है। इसमें आपको सारी टेस्ट सीरीज से लेके वीडियो कोर्स से लेके सब कुछ मिलेगा और अपडेटेड फॉर्मेट में रहता भैया, सारा कुछ अपडेट किया जा जाता है एग्जाम के हिसाब से। चलिए स्टार्ट करते हैं भाई। चैनल को सब्सक्राइब कर लो क्योंकि हमारे यूट्यूब चैनल पे भी आपको बहुत सारा स्टफ मिलेगा, बिल्कुल एकदम रिलेटिव कंटेंट मिलेगा आपको। अगर आप हॉस्टल के थ्रू तैयारी करना चाहते हैं इन स्कूल्स की, तो आप इस नंबर पे डायल करके प्रॉपर इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं कि आपको हमारे हॉस्टल में किस तरह से तैयारी कराई जाएगी। भाई देखो यहाँ पे मैं कहूँ टेम्पल ऑफ द प्रैक्टिस, हमारे हॉस्टल को कहते हैं टेम्पल ऑफ द प्रैक्टिस। हम यहाँ पे महाअभ्यास करवाते हैं, थ्योरी थ्योरी बहुत ही कम कराते हैं क्योंकि अगर बच्चा हॉस्टल में आए तो प्रैक्टिस करने के लिए आए ना, घर पे बच्चा प्रैक्टिस नहीं कर पाता, उस पर ध्यान देने वाला नहीं कोई, तो तब क्या होता है, तब उसको बहुत सारे क्वेश्चन सोल्व करने की आवश्यकता होती है। तो हम डेली प्रैक्टिस शीट्स और बहुत सारे महामोक test, test, daily test, live test इस तरह करा के बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कराते हैं, जिससे बच्चे का एकदम गलती होने की संभावना बहुत कम हो जाती है। चलिए आज का question number one, Tesla Inc company makes which product. तो ये कंपनी को आप अक्सर न्यूज में देखेंगे, तो ये कौन से प्रोडक्ट बनाती है? तो ये बनाती है भाई इलेक्ट्रिक व्हीकल, इलेक्ट्रिक व्हीकल बिजली से चलने वाली गाड़ियां बनाती है टेस्ला। इसके फाउंड, इसके जो अभी सीईओ कौन है, वो है Elon Musk, Elon Musk, clear. Space X के फाउंडर, जो स्पेस एक्स जैसे भारत की इसरो है वैसे ही, अ, स्पेस एक्स अमेरिका की कंपनी है, मतलब एक प्राइवेट कंपनी, इलोन मस्क इसके फाउंडर है। और ऐसे ही टेस्ला कंपनी को भी कौन, अ, कौन इसके सीईओ हैं, वो है चेयरमैन कौन है इसके, इलोन मस्क, क्लियर। और साथ में ट्विटर, ट्विटर के भी कौन है अभी, इलोन मस्क ही है। और दुनिया के सबसे अमीर आदमी भी अभी कौन है, इलोन मस्क ही है, क्लियर। चलिए, तो ये कहाँ की है टेस्ला, ये अमेरिका में, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, कैलिफोर्निया अमेरिका में, क्लियर। चलिए next question, B is the right answer. Sanjay Kumar Agarwal, Sanjay Kumar Agarwal अभी चेयरमैन बने हैं, अभी चेयरमैन है, जब ये वीडियो देख रहे हैं आप तब चेयरमैन है, ठीक है। आ, तो किस इंस्टीट्यूशन के चेयरमैन है, वो है सीबीआईसी। अब सीबीआईसी क्या है, central board of indirect taxes, C mean central board of indirect taxes, CB indirect taxes and custom हो रहा है इसमें, ठीक है, आज चेंज हो गया था, सीबीडीटी, पहले सीबीईसी था, लेकिन अब हो गया CBIC, central board of indirect taxes and custom. तो इसके, इसके कौन बने हैं, इसके बने हैं चेयरमैन संजय कुमार अग्रवाल। और ये कौन सा है, ये डायरेक्ट टैक्सेस है। देखो दो तरह के कर होते हैं, एक होता है इनडायरेक्ट और एक होता है डायरेक्ट। तो इनडायरेक्ट को, इनडायरेक्ट में कौन सा, जीएसटी, जैसे जीएसटी होता है, सारे इनडायरेक्ट टैक्सेस को एक जगह बना दिया GST, goods and services tax, इसका फुल फॉर्म भी याद रखना, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स। हर साल एक जुलाई को मनाते हैं हम जीएसटी डे, हर हर साल एक जुलाई को मनाते हैं हम जीएसटी डे, क्लियर। ओके, हाँ, एक ये है कंप्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, ये क्या है, क्या है? ये एक संवैधानिक संस्था है भाई, ध्यान रखना, इसका जिक्र संविधान में है। अब ये कैग है क्या, देखो जैसे मान के चलो आपका, आपका खाता है कहीं पे, ठीक है, आपको उसकी अकाउंटिंग करानी, टैक्स पे करना है, तो आप क्या करते हैं, अकाउंटेंट हायर कर लेते हैं, अकाउंटेंट। ऐसे ही अगर केंद्र सरकार को, राज्य सरकारों को, को आप उनकी अकाउंटिंग कौन करेगा, उनका अकाउंटेंट कौन है भाई, उनका अकाउंटेंट है कैग। ये कैग एक संवैधानिक संस्था है, तो उन्होंने जो भी राज्य सरकार है या केंद्र सरकार है, उन्होंने खर्चे सही से किए हैं कि नहीं, ऐसा तो नहीं घपला हो गया भाई, खर्चे कहाँ हैं, कहाँ पे किस किस पे कितना खर्चा किया, उसका लेखा जोखा करना, ये सारा कौन करता है, कैग करता है, कंप्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल। और इसके अभी चीफ हैं जीसी मुर्मू, क्लियर। तो इस तरह से भैया आपको याद रखना कैग। तो इसका राइट आंसर है सीबीआईसी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Trachoma disease affect which part of body, तो ये कौन से पार्ट को अफेक्ट करती है, ये करती है आईज को, आंखों को अफेक्ट करती है। और ये मैं क्वेश्चन क्यों पूछ रहा हूं, देखो भाई अभी इराक ऐसा देश बना है, इराक, ठीक है, इराक, इराक ऐसा देश बना है जिसको डब्ल्यू एच ओ ने रिकॉग्नाइज किया है, अठारहवां देश बना है जिसने इस डिजीज को एलिमिनेट कर दिया, हट गया है वहां से, clear. W H O world health organisation ने इराक को रिकॉग्नाइज किया है कि अब वहां पे ट्रैकोमा नाम की डिजीज नहीं है। क्लियर? तो W H O World Health Organization जिसका हेडक्वार्टर जेनेवा में है, बहुत आता है भाई स्विट्जरलैंड जेनेवा में, ठीक है। टेड्रोस एधानम गेब्रेसिस इसके कौन है? इसके डायरेक्टर जनरल है। क्या किस, किसके? डब्ल्यू एच ओ के, डब्ल्यू एच ओ के। और डब्ल्यू एच ओ के फाउंडेशन को हम सेवंथ अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे के रूप में मनाते हैं, वर्ल्ड हेल्थ डे। क्लियर? चलें नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Nirakshi is an autonomous under water vehicle designed to detect. तो ये एक ऑटोनोमस अंडर वाटर व्हीकल है, तो क्या डिटेक्ट करेगा ये? ये करेगा भाई अंडर वाटर माइंस को, अंडर वाटर खदान जो होती हैं, ठीक है, उनको माइंस को ये डिटेक्ट करेगा। क्लियर? चलिए, D is the right answer. The district has been ranked as the top performing district under Jal Jeevan Survekshan. देखो एक मिशन चला हुआ जेजेएम, जल जीवन मिशन। इसका उद्देश्य क्या है? हर घर में शुद्ध जल पहुंचाना, हर घर में पीने का स्वच्छ पानी जाना चाहिए, ये सरकार का लक्ष्य है। तो जल जीवन मिशन में सबसे बेस्ट परफॉर्मिंग डिस्ट्रिक्ट कौन सा रहा है? तो ये डिस्ट्रिक्ट रहा है भाई, वह ये रहा है श्रीनगर। और श्रीनगर कहाँ है? श्रीनगर है आपका जम्मू एंड कश्मीर में। और जम्मू एंड कश्मीर में ही एक भारत की लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है, क्या नाम है उसका? वुलर लेक, वुलर लेक, ठीक। भारत की लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक कौन सी है? वुलर। वो कहाँ पे है? आपका जम्मू एंड कश्मीर में। जायद तलवार एक बायलैटरल नेवल एक्सरसाइज है, किन दो देशों के बीच में हो रही है? तो ये है आपका एक तो इंडिया हो गया और दूसरा कौन सा हो गया, वही कंट्री जिसकी राजधानी क्या Abu Dhabi, that is UAE, UAE. और यूएई में एक एमिरेट है, एक यूएई की वो क्या है? दुबई। शहर क्या है यूएई में? दुबई। और दुबई में ही हेडक्वार्टर किसका है? आईसीसी का, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, जो क्रिकेट गेम को रेगुलेट करती है। ये एक ऐसी बॉडी है जो क्रिकेट को रेगुलेट करेगी। जैसे फीफा है, फीफा क्या करता है? फीफा फुटबॉल को रेगुलेट करता है ना, आरबीआई बैंक को रेगुलेट करता है, सीबीआई मैं क्राइम को रेगुलेट करती है एक प्रकार से देखे तो, डिफेंस मिनिस्ट्री पुलिस को। तो ऐसे ही क्या है, आईसीसी क्रिकेट से संबंधित है। इस तरह के रीजनिंग में भी क्वेश्चन बन जाते हैं। कैसे बनेंगे रीजनिंग में क्वेश्चन? ऐसे लिख देगा FIFA dash football ICC dash और क्वेश्चन मार्क। क्लियर? आपका हो गया सर रीजनिंग में क्वेश्चन था, लेकिन जीके का क्वेश्चन भी तो है ना। तो जीके के कुछ क्वेश्चन एनालॉजी टाइप में आपके रीजनिंग में भी बन जाते हैं, ये आपको सदैव ध्यान रखना है, ठीक है। जापान, जापान की राजधानी टोक्यो है, जापान की राजधानी टोक्यो, और जापान की करेंसी येन है। युआन किसकी है बच्चों? युआन है चाइना की। और साथ में आपको याद रखना, जापान को बोलते हैं land of the rising sun, इस देश को बोलते हैं land of the rising sun. जैसे साउथ कोरिया को बोलते हैं land of the morning calm, ठीक है, बिल्कुल एक शांत सुबह का देश, और ये है उगते सूरज का देश, ठीक है। चले, C is the right answer, C is the right answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं। World lion day, lion day Bharat का पहले राष्ट्रीय पशु होता था लॉयन, लेकिन अब तो टाइगर हो गया, बंगाल टाइगर।
तो कब मनाते हैं वर्ल्ड लॉयन डे? हर साल मनाते हैं। तो कब मनाते हैं हम? दस अगस्त को। दस अगस्त को मनाते हैं वर्ल्ड लॉयन डे। और ध्यान रखना एक और डे मनाते हैं दस अगस्त को, वर्ल्ड बायोफ्यूल डे। ठीक है, बायोफ्यूल डे, क्लियर, वो भी मनाते हैं हम दस अगस्त को। और पहले जो भारत सरकार का, जो भारत देश का राष्ट्रीय पशु था हमारे देश का, वो कौन था? शेर था, लेकिन अब बंगाल टाइगर है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई, रोज न्यूज़पेपर में देखोगे, हर दूसरे दिन जो ये पर्सनैलिटी है इनकी फोटो मिलेगी अखबार में, न्यूज़पेपर में, सब जगह, न्यूज एजेंसी सब जगह मिलेगी इनको। The person shown in the picture is the current head of which institution. ये एक इंस्टीट्यूशन के हेड है, क्या नाम है? कुछ हिंट यहां से भी मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो बैंक लिखा है, इनमें से बैंक कौन सा है भाई? बैंक है एक ही, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, भारत सरकार का केंद्रीय बैंक, ठीक है। हालांकि ये एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, लेकिन ये भी एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है। तो क्या है, ये भी एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है। चलो इनके बारे में एक एक बारे में देखते हैं। देखो ये है security exchange board of India, SEBI. ये कंपनीज वगैरह जो होते हैं, जैसे आपको कोई कंपनी रजिस्टर करानी है तो वो वो उसको रूल कौन बना, सेबी, सेबी, सेबी के रेगुलेशन पे काम होगा सारा। तो इसके कौन है, इसकी चेयरमैन कौन है? पहली महिला चेयरमैन बनी थी, क्या नाम है? मधाबी पुरी बुक, ठीक, बी यू सी एच, ये है इसकी करंट चेयरमैन। I R D A I, insurance को, जो भी इंश्योरेंस, लाइफ इंश्योरेंस है आपका, फायर इंश्योरेंस, एक्सीडेंट, जितने भी इंश्योरेंस है, बीमा है, उसको रेगुलेशन होगा किससे? I R D A, insurance regulatory development authority of India. और इसके कौन है चेयरमैन? देबाशीष पांडा। देबाशीष पांडा इसके कौन है चेयरमैन। एक है ट्राई, ये क्या करेगा? टी का मतलब टेलीकॉम, ये telecom regulatory authority of India, telecom sector को रेगुलेट करेगा। और इसके कौन है? R S sir, R S Sharma, Ram Sewak Sharma, clear. और ये चौथे हो गए आरबीआई के, ये हो गए हमारे आपका शक्तिकांता दास, ठीक, शक्तिकांता दास। तो ये पर्सनैलिटी किसकी हेड है? शक्तिकांता दास है, रिजर्व बैंक के गवर्नर, रिजर्व बैंक के गवर्नर, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। India, Japan, United State and Australia holds which naval exercise? तो चार देश मिलकर एक्सरसाइज कर रहे हैं, क्या नाम है उसका? भाई एक ही एक्सरसाइज करते हैं जिसका नाम है मालाबार, मालाबार नेवल एक्सरसाइज करते हैं चारों देश मिलकर, clear. D is the right answer. और इनके हेड भी आपको याद रखना है भाई, इंडिया का हेड कौन है? नरेंद्र मोदी है, prime minister Narendra Modi. Japan Fumio Kishida, Fumio Kishida. United State Joe Biden, और ये प्रेसिडेंट है भाई जो बाइडन, ठीक है। अमेरिका में प्रेसिडेंट का कार्यकाल कितना होता है? चार साल, ध्यान रखना भाई, अमेरिका में प्रेसिडेंट का कार्यकाल चार साल होता है, प्राइम मिनिस्टर नहीं होता वहां पे। ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर कौन है? वो है आपका Anthony's Albanese, Anthony's Albanese, clear. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Where is the head office of institution SEBI, security exchange board of India, जिसकी मधाबी पुरी बुक, इसकी कौन है? चेयरमैन है, पहली महिला बनी थी। तो कहां पे है इसका हेड हेड ऑफिस? इसका हेड ऑफिस है मुंबई में, जहां पे रिजर्व बैंक का भी हेड ऑफिस यहीं पे है मुंबई में, क्लियर। चलिए हैदराबाद में, हैदराबाद में किसका, हैदराबाद में किसका है भाई? I R D A I, insurance regulatory development authority of insurance वाले का है यहाँ पे। बेंगलुरु में तो आपको पता है इसरो का है, एस सोमनाथ इसके अध्यक्ष हैं, इसरो। दिल्ली में किसका है? डीआरडीओ का, DRDO, defence research development organisation, DRDO। चले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, A is the right answer. Expand the term DBT, ये आप बहुत सुनोगे, डीबीटी, डीबीटी से हो गया पैसे ट्रांसफर, तो क्या है पूरा फुल फॉर्म है direct benefit transfer, direct benefit transfer. देखो होता क्या है, मैं इसको थोड़ा समझाऊंगा बच्चों को और बिल्कुल सरल भाषा में समझाऊंगा, क्योंकि बच्चों को ये सब चीजें इतनी आसानी होती समझ में आना। देखो मान के चलो सरकार को कोई भी, अ, फ्री सहायता देनी है, ठीक है, लेट अस सपोज कहीं पे, अ, कहीं पे एक, अ, रेल एक्सीडेंट हो गया और वहां पे हजारों, अ, भाई मुआवजा सरकार को देना है। अब पहले क्या होता था, देखो मुआवजा सरकार को देना है, सरकार ने क्या कर दिया, राज्य सरकार को भेज दिया, राज्य सरकार ने अपना उस, अ, अ, उसको डिस्ट्रिक्ट को भेज दिया, डिस्ट्रिक्ट में डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के पास चला गया, वहां से वो नीचे चला गया। तो जाते जाते क्या होता था, बीच में पैसे में कहीं ना कहीं गायब हो जाता था पैसा। और ये हमारे प्राइम मिनिस्टर राजीव गांधी ने उन्होंने कहा भी था कि सौ रु-, सौ, अ, एक, एक रुपया चलता और, अ, पचासी पैसे गायब हो जाता, पंद्रह पैसे ही पहुंचता नीचे। लेकिन अब डीबीटी का क्या फायदा, अब इनमें से किसी में किसी को बात नहीं कर, केंद्र सरकार ने कहा कि हम मुआवजा देंगे, पाँच पाँच लाख रुपए देंगे, ठीक है। अब सीधा क्या होगा, अकाउंट नंबर लिया जाएगा और उसके अकाउंट नंबर में डायरेक्ट पैसे ट्रांसफर। तो इसका मतलब है डायरेक्ट, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर। समझ गए होंगे मुझे लगता है सब, ठीक है। चलिए बारह अगस्त को हम किस डे के रूप में मनाते, मनाते हैं भाई? बारह अगस्त को हम दो महत्वपूर्ण दिवस के रूप में मनाते हैं। वन इज नेशनल नहीं, ना ना ना, इंटरनेशनल यूथ डे और वर्ल्ड एलिफेंट डे। कौन से है दो डे, इंटरनेशनल यूथ डे और वर्ल्ड एलिफेंट डे, दो दिवस के रूप में मनाते हैं। नेशनल यूथ डे का मना बारह जनवरी, स्वामी विवेकानंद का जन्मदिन। क्लियर, स्वामी विवेकानंद का जन्मदिन बारह जनवरी। तो बारह अगस्त को हम दो मनाते हैं, इंटरनेशनल यूथ डे और वर्ल्ड एलिफेंट डे। और ये भी इंपॉर्टेंट है भाई, सोलह सितंबर वर्ल्ड ओजोन डे, सोलह सितंबर। बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई, बहुत अच्छा। आइडेंटिफाई द करेक्ट स्टेटमेंट, दो स्टेटमेंट गिवन है आपको, करेक्ट पहुंचाना। पहला क्या है, Amit Shah is the incumbent, incumbent का मतलब current union minister for defence, पहला statement. Rajnath Singh is our union home minister, ठीक है। तो दो स्टेटमेंट है, पहला सही है दूसरा सही है, पहला सही है दूसरा गलत है, दोनों गलत है, क्या है? तो भाई ये आपका राइट आंसर क्या है, दोनों गलत है। क्यों है दोनों गलत? देखो राजनाथ सिंह कौन है, राजनाथ सिंह है हमारे डिफेंस मिनिस्टर, ठीक है, डिफेंस मिनिस्टर है। और अमित शाह कौन है हमारे होम मिनिस्टर और मिनिस्टर ऑफ कोऑपरेटिव, कोऑपरेटिव के मिनिस्टर हैं, ठीक है। तो उल्टे लिखे हुए हैं दोनों, तो राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर डी। आपको ध्यान रखना है, राजनाथ सिंह आपके डिफेंस मिनिस्टर है, यूनियन मिनिस्टर फॉर डिफेंस, और अमित शाह कौन है, union minister for home and affairs, ठीक है। चले, identify the image in the picture, picture में इमेज को पहचानिए। ये यहाँ पे बैठे हैं हमारे कैबिनेट मिनिस्टर, ये भी, और यहाँ पे भी लिखा देखो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में बैठे हुए हैं, तो पहचान गए होंगे किसकी बात हो रही है, तो बात हो रही है राजनाथ सिंह की, राजनाथ सिंह की। और ये भी मिनिस्टर है भाई, देखो प्रधानमंत्री तो क्या है, प्रधानमंत्री तो बहुत सारी मिनिस्ट्री के भी मिनिस्टर है और प्रधानमंत्री भी है, ठीक है। ये है एक्सटर्नल विदेश मंत्री, external affair minister. Dharmendra Pradhan education minister, ठीक। और पहले एजुकेशन मिनिस्ट्री को एचआरडी मिनिस्ट्री बोला जाता था, एचआरडी, अब इसका नाम चेंज हो गया education ministry of education. Rajnath Singh defence minister हो गए, ठीक है। और नरेंद्र मोदी चेयरमैन एक उसके और है नीति आयोग के, NITI Aayog national institution for transforming India, NITI Aayog planning commission की जगह आया था 1 जनवरी 2015 को, तो इसके भी चेयरमैन कौन है? नरेंद्र मोदी। ये ध्यान रखना भाई नीति आयोग के, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नोट बी, बी इसको बी वेट करिए, इसको, इसको डी करिए सही, ये डी इसका राइट आंसर, ठीक है, बी में इसको डी है। World organ donation day, world organ donation day कब मनाते हैं? तो हम मनाते हैं हर साल 13 अगस्त को, 13 अगस्त को। अगर नेशनल होता तो नेशनल में क्या करना है आपको, 3 अगस्त हो जाएगा। अगर नेशनल ऑर्गन डोनेशन डे हो भारत का तो 3 अगस्त, और वर्ल्ड का है तो 13 अगस्त, ठीक है। चलिए स्वागतम, स्वागतम, सुस्वागतम पोर्टल will provide e passes. तो स्वागतम पोर्टल है, ये ई पासेस प्रोवाइड करेगा किस किस इंस्टीट्यूशन में अगर आपको प्रवेश लेना है, मान के चलो आपको किसी इंस्टीट्यूशन में जाना है तो आपको एक पास बनाना पड़ेगा पहले। पा, पास का क्या नाम है? स्वागतम, ठीक, क्लियर। तो किस किसकी बात कर रहा हूं? मैं बात कर रहा हूं सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की, clear, supreme court of India. और हेडक्वार्टर कहां है? दिल्ली में है। कब स्थापना हुई? 26 जनवरी 1950 को बना सुप्रीम कोर्ट, कोर्ट ऑफ इंडिया। और इसके एच जे कानिया, एच जे कानिया इसके पहले चीफ जस्टिस थे। सुप्रीम कोर्ट में कुल चीफ जस्टिस कितने होते हैं भाई? ध्यान रखना, तैंतीस प्लस वन, चौंतीस होते हैं। 33 जजेस हो गए और एक चीफ जजेस, चीफ जस्टिस, ठीक है। अभी चीफ जस्टिस कौन है? पहले तो मैंने बता दिया H J Kania, D Y Chandrachud, 50वें चीफ जस्टिस बने डी वाई चंद्रचूड़, ठीक है, अभी क्लियर। और पहली महिला सुप्रीम कोर्ट में फातिमा बीवी, पहली महिला जज बनी थी। मैं बात नहीं कर रहा हूं अभी चीफ जस्टिस कोई महिला नहीं बनी, हाँ बीवी नगरत्ना बनेगी 2027 में जाके अगर कॉलेजियम सिस्टम रहा। लेकिन अभी अगर मैं बात करूं तो फातिमा बीवी पहली महिला चीफ जज बनी थी सुप्रीम कोर्ट में। लेकिन अगर किसी हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की बात करें तो कौन है? लीला सेठ, जस्टिस लीला सेठ दिल्ली हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस बनी थी, दिल्ली हाई कोर्ट की, क्लियर। तो इस तरह के क्वेश्चंस को आपको याद रखना भाई, A is the right answer. Defence ministry replace MS Microsoft operating system को, भाई देखो थ्रेटनिंग वगैरह साइबर हैक हो रहा है बहुत आजकल, तो डिफेंस मिनिस्ट्री ने जो माइक्रोसॉफ्ट ऑपरेटिंग सिस्टम है उसको रिप्लेस कर दिया है, किससे? तो उसको रिप्लेस कर किया गया Maya, Maya operating system Linux base है, उबंटू ने बनाया है, क्लियर। तो ये राइट आंसर क्या है? माया, माया ऑपरेटिंग सिस्टम अब डिफेंस मिनिस्ट्री यूज करेगी। C is the right answer. Shiv Shakti क्या है भाई? शिव शक्ति हमारा जो चंद्रयान थ्री मिशन है, सक्सेसफुल मिशन है, उसके बारे में मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, अलग से क्वेश्चन आएंगे उसमें, ठीक है, उसको डिटेल में लूंगा क्योंकि वहां से क्वेश्चन बनेंगे एक दो जरूर। तो शिव शक्ति आ, वो स्थान है जहां पर चंद्रयान थ्री ने पहला कदम रखा, दक्षिण ध्रुव पर जहां पहला कदम रखा, उस स्थान का नाम भारत ने नामकरण कर दिया शिव शक्ति। और चंद्रयान टू मिशन ने जहां पे कदम रखा था, फेल हो गया था हालांकि, लेकिन उसने अपने जो प्लेस रखा था वहां पे कदम रखा था, उसका नाम क्या था? उसका नाम रखा है भारत ने तिरंगा।
ये दोनों चीज़ याद रखना भाई, ठीक है। 2019 में चंद्रयान टू था, 2003 में, 2000 इसमें क्या नाम है आपका, 2023 में अभी चंद्रयान थ्री सक्सेसफुल मिशन है, ठीक। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। लूना 25 एक मून मिशन है, किस देश का? हालांकि ये फेल हो गया, क्लियर, ये फेल हो गया, तो फेल हो गया तो भारत का तो नहीं है, तो किसका बात हो गया? ये है रशिया का। रशिया का लूना 25 मिशन फेल हो गया था, ठीक है, क्लियर। चलिए, और रशिया के प्रेसिडेंट कौन है? व्लादिमीर पुतिन। यूक्रेन के साथ युद्ध चल रहा है रशिया का, और जेलेंस्की, जेलेंस्की वहाँ के कौन है? प्रेसिडेंट है यूक्रेन के, क्लियर। अमेरिका ने फैसले किया अभी और हथियार देगा यूक्रेन को, क्लियर। चलिए नेक्स्ट, भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन पे क्लिक कर लो। एकदम कॉम्प्रिहेंसिव करंट अफेयर मैंने इसमें प्रोवाइड करी है। जिस भी महीने में, जिस भी वीक में मुझे लगेगा यहाँ पे करंट अफेयर ज्यादा है तो ज्यादा करूंगा, सेलेक्टिव दूंगा, बहुत ही बहुत ही सेलेक्टिव आपको करंट अफेयर मिलेगी। मैं गारंटी देता हूं आपको इतना सेलेक्टिव, इतना relative content defence school preparation और जितने भी हमारे स्कूल एग्जाम है उनके लिए आपको नहीं मिलेगा। Thank you students.